तो आज का विडियो है आप सभी क्लास एट के स्प्रेंश के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में नो डिसकस करने वाले हैं आपकी होने वाले क्लास एट हाफ हेरल एक्जाम से रिलेटेड मैथेमेटिक्स का एक जिसके आपके स्कूल के आफ एक्जाम में आने के मैक्सिमम चांसे से अगर आप इस को शॉल्शन आप एंड तक देखके जाते हो इच अब एक उसका सालीशन को सही से समझ के जाते हो तो हंडेड़ परसेंट यह ऐसे कोश्चंज आए जो आपके इस वीडियो का प्रेंट पर को जो भी कोश्चन आज आपको हैं बताए जा रहा है उसको अच्छे से समझ के उसका सॉलिशन देख के उसका एमस्वर पता करके ही आप अपना हाफिरल एक्जाम देने जाएं तो भी गारेंटिड मान लो कि ऐसे कोश्चन से हैं जो आपके एक्जाम्स में आने के हंड्रेड पड़ते हो चाहे कोई भी स्कूल आपका हो किसी भी स्केट का हो हर एक स्टुडेंट के लिए वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपोर्टन है सबके लिए कहलो उइक्वली इंपोर्टन है और यह ऐसे कॉश्चन सा हैं जो आप इने कहीं में सिली मिस्टेक करी देते हो तो नंबर का जो additive identity होता है वो 0 होता है फिर बोला है 6 is added to 3 times of a number it becomes 15 तो मानला आपका कोई number x है तो उसका 3 times क्या होगा 3x तो 3x plus 6 equals to क्या होगा 15 यही आपका equation होगा option number A सही है फिर बोला है how many diagonals does a regular hexagon have दो खो hexagon का मतलब क्या होता है जिसके कितने side होता है तो 6 side होता है और number of diagonals find करने का जो आपका formula होता है n into n minus 3 by 2 तो यहांसे आपका answer क्या आएगा तो 6 into 6 minus 3 by 2 तो finally आएगा 6 into 3 by 2 आपका answer आएगा 9 answer आपका क्या जाएगा 9 जाएगा फिर अगला है to construct a quadrilateral we need to know two adjacent sides and and to construct a quadrilateral we need to know two adjacent sides and three angles ठीक है आपको कमसे कम 2 side हो 3 angle बता हुआ तो ही आप एक quadrilateral construct कर पाएगे ठीक है two adjacent sides and three angles what is the upper limit of a class interval तो यह जो आपका 30 है ना इसको हम बोलते है upper limit ठीक है यह जो हमें लिखा है ना 25 minus 30 25 आपका lower limit है 30 आपका upper limit है the square of the following number will be even तो square of even number is always even तो 50 आपसा number D सही होगा the unit digit in the square of a number 2,6,4,4 तो लास्ट में 4 है ना तो 4 का square करने तो आपको क्या मिलता है 16 तो unit digit के आने वाला है 6 आने वाला है ठीक है the cube of an odd natural number is अगर आप odd number का cube करोगे है तो हर दम क्या आता है odd number ही आता है ठीक है out of 40 student in a class 25% past the harmony student past कितने बच्चे पास हुए है तो 40 का आप जब 25% find करेंगे तो आप देखोगे आपका क्या आ रहा है यह आपका answer 10 आ रहा है 10 बच्चे अपने एक्जाम में क्वालिफाई किये है तो question number 9 का option B सही होगा 10 answer होगा ठीक है अगला question है the mark price of a book is 100 the shopkeeper gives 25% discount on it तो what is the sale price of the book ठीक है तो देखो marks price आपका 100 है तो पहले आप discount निकालो 100 का 25% तो आपको क्या आएगा 100 into में 25 by 100 होगा 100 संडेड हमारे cancelled 25 रुपीज का discount हो रहा है तो 100 रुपे का समान है उसमें से आप 25 रुपे discount दे रहा है यह कितने बिकेगा तो आपका बिकेगा टुटल 75 रुपीज में कितने बिकेगा 75 रुपीज में तो option number 10 होगा तो आपने 10 questions को एक बार screenshot ले ले हैं दुबारा इनका सही से आप देख लो मेरे पुरा screen के पने लगा दिया है इनका आप screenshot करके इनका आप सही से practice करके अपना half early exams देने जाएं तो कि अगर आप इन questions को solve करके जाते हो तो 100% ये questions आपके exams में पूछे जाएंगे ठीक है अगला जो हमारा केलो section B है जिसमें आपके 5 questions दे जाएंगे हर एक question एक marks का है What is the additive inverse of this तो किसी भी number का additive inverse क्या होगा आप से पुछा गया कि What is the additive inverse of this 3 by 4 का additive inverse क्या होगा अगला question हमारा question 11 है What is the additive inverse of this जाखो 3 by 4 का additive inverse क्या होगा तो minus 3 by 4 होगा minus 3 by 4 answer क्या होगा इसका minus 3 by 4 is the additive inverse of this ठेक है तो यह आपके question number 11 का solution रहा question number 12 में हमें दिया है swap the following linear equation आपको दे रखा है x minus 11 equals to 7 तो simply 11 का side change कर दो हमें क्या मिल जागा x equals to 7 plus 11 हमारा answer आएगा x equals to 18 ठीक है तो ये question number 12 का solution हो गया question number 12 का 2 हमें दिया गया है z plus 8 equals to 9 तो z आपका क्या होगा 9 minus 8 हो जाएगा जो कि 1 होगा जिसका answer 1 होगा ठीक है फिर अगला question आपका पुछा गया है question number 13 question number 13 में दे रखा है the angles of a quadilaterals are in the ratio 2 is to 3 is to 5 is to 8 find the measure of each angle देखो question number 9 का 13 का solution में आपकर रहा है let the first angle be 2x second angle 3x third angle 5x and fourth angle 8x दो सबको जब quadilaterals के आप 4 angle का सम करते हो तो कितना आता है 360 degree ठीक है जब आप इन सबी को add करोगा आपको मिलेगा 18x जो कि आपका है 360 degree तो x की value क्या आगे? 360 by 18 तो x हमारा आगया 20 x क्या आगया? 20 आगया तो first angle आपका क्या होगा? 2 into में 20 जो क्या होगया 40 degree क्या होगया? 40 degree second क्या होगा? 3 into में 20 जो क्या होगया 60 degree ठाड होगा आपका 5 into में 20 जो होगया आपका 100 and 8 into में 20 जो क्या आपका आगया 160 तो यह आपका question number 13 का solution रहा तो आप सही बच्चे इस solution को detail में देखना हो detail में समझके अपने होने वाले exams को आप देने जाएं अगला question नमारा है question number 14 14 question में दिया है कि find the cube of 0.3 0.3 का cube का मतलब क्या हुआ? 0.3 into में 0.3 into में 0.3 इसको आप multiply कर ला आपका answer रहागा 0.027 0.027 ठीक है? आप multiply करके चेक कर लेना मन के तो आप इसको ऐसा लिख लेना 3 by 10 का cube कर लेना 3 का cube 27, 10 का cube 1000 और फिडेसिमल में convert कर देना तो जैसे आपको अच्छा लगे अगला question नमारा है question 15 15 ने पूछा आपको कि 20% of x is 25 यही x of 20% हमें दे रखा है 25 तो बुला है find x तो x इंटु में 20 by 108 आपको 25 दिया गया है तो आप से को divide कर लो 5 times ही हो जाएगा न तो x equals to क्या होगा? 20 इंटु में 5 25 इंटु में 5, 125 तो x हमारा क्या है 125 तो यह आपको question 15 का solution ठीक है? तो x आपका होगा 125 अगला में question है section C जो case based study है question number 16 है फिर आपका यह आखरी question section होगा question number 16 में दिया आए कि look at the histogram and answer the following questions what is the variable being represented by the histogram? is the discrete or continuous? देखो कैसा है? discrete है और continuous है तो continuous है कैसा है? continuous है आप इसका आपसो दे सकते हैं continuous है how many students are over 170 cm tall 170 cm tall कितने बच्चे है देखो 170 से 175 कितने बच्चे है तो 9 बच्चे है 9 ठीक है how many students are there in all कितने total student है तब सबका sum कर लो यह आपका 5 हो गया यह आपका 1 यह आपका again 5 5 यह 9 आगया 5 कितना हो गया 29, 30 total कितने बच्चे है 30 बच्चे है बच्चे है पिर फिर फिर what is the minimum height possible for the shortest student 155 से 155 यह कितने the shortest student कितने है 150 फिर what is the minimum height possible if the tallest student 170 175 की बच्च में एक है तो पिर पिर कुश्चन नमबर 16 का इसा आप अगला आपर आए qश्चन 17 तो आप कैसे करोगे simply 1 & 3 आप note करो 1 & 3 आप note कर लो और करना क्या है सब को 5 से डिवाइड और मल्टिप्लाइ कर दो तो हमें क्या मिलेगा 5 by 5 एंड 15 by 5 अब इनके बीच में 5 रेशनल नंबर आपको लिखना है तो आप लिख लो ठीक है क्या मिलेगा हमें 6 by 5 7 by 5 8 by 5 9 by 5 हो गया हमारा एंसर कुश्चन नंबर 17 का ठीक है तो अगला हमारा कुश्चन है कुश्चन 18 अगला का कुश्चन है कुश्चन 18 में क्या दिया हमें कि फाइंड मेजर ओफ इच एक्स्टीर एंगल आफ रेगुलर पॉलिगॉन इच एक्स्टीर एंगल फाइंड करने का सिंपल सा फॉर्मूला होता है अगर आप से बोला जाए इच एक्स्टीर एंगल तो आप सिंपली फाइंड कर सकते हो 360 divided by n मतलब नंबर आफ साइड तो 360 डिगरी बाइंड कर लो आपका एंसर के आएगा 40 आजागा कि फोटी डिगरी होगा पहले वाले का दूसरा आप में दिया कि हमें 15 साइड है तो 360 डिगरी बाइंड कर लो आपका जो एंसर आएगा 24 आएगा 24 तो यह आपके पॉस्टीर नंबर 18 का सॉल्यूशन रहा ठीक है अगला में दिया कि नाइंटीन question 19 में क्या बोला है कि find the square of the following numbers 32 का square तो 32 into 32 आप कर लेना डियरेक्ट मर्टिप्लाई मन करेगा तो बाटी अगर आपको कोई सॉट्टरिक पता तो उसको भी अप्लाई कर सकते हो फिर 35 का square बोला गया 35 into 35 आप कर लेना आप कर लेगा 1,2,2,5 इतना easy question पूछा है 19 में दो number का है ठीक है फिर अगला question number 20 है जिसमें आपको बोला जा रहा है question number 20 में कि the sum of two numbers is 95 if one exceeds the other by 15 find the number तो लिखो let the let the first number be number be x then आपका second number क्या होगा second number होगा आपका x plus 15 ठीक है बरन exceeds the other by 15 अब दोनों का sum कितना दे रखा है आपको 95 दिया है तो 2x में मिल गया 95 minus 15 यानि कहलो आपका 2x आ गया 80 तो x की value क्या आ गई 40 तो पहला number आपका 40 हो गया दूसर नमबर आपका 40 plus 15 55 हो गया यानि 40 and 55 is the required answer question number 20 का solution रहा तो और बच्चो ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो में दोस्तों साथ जरूर सेर करें ठीक है बूलना नहीं आपको 100% share करना है question number 21 आप खुद से करेंगे इसमें आपको frequency table बनाना है class interval ऐसे select करना है एट से 808 तो कैसल हो गया आप 100 से 810 810 से 820 अब तू कहां तर ले जाना है जब अब सबसे बड़ा number आप देख लो मेरे काल से 900 तर ले जाना है 820 से 830, 830 से 840, 840 से 850, 850 से 860, 860 से 870, 870 से 880, 890 से 890 और 890 से आप इसको ले सकते हो 900 तक बाकी देख लिना कि कौन सा number कि इसके बीच मा रहा है इस ते के साथ को frequency table chart बनाना है question number 21 का 22 आपका है कि final smallest number by which you are the following number must be multiplied to obtain a perfect cube तो अब 2, 4, 3 का पहले time fraction कर लो 3 से 81 बार में 3 से 27, 3 से 9, 3 से 3 और 3 से 1 बार में जब वो 3, 3 के pair बनाने हैं तीन number तो यहां में मिल गए एक pair तो हमारा बन गया है यहां सिर्फ दो number है यहां 243 को अगर हम 3 से multiply कर दें तो एक और 3 हमारे पास आ जाएगा और यह perfect cube बन जाएगा तो 243 when multiplied by when multiplied by 3 becomes perfect cube इस तरीके साब को करना है question number 22 का पहला part आपका हो गया किस से multiply करना पड़ेगा आपको 3 से multiply करना पड़ेगा अगला में दे रखा है 256 तो अगेन आप 256 का prime factor करो आपको मिलता है 128, 64, 32, 16, 8, 4, 2, and 1 तीन-तीन के pair आप फार्म करेंगे तो आपके पस अगेन है दो बार दो आ है एक और टू आज है तो यह perfect cube बन जाएगा तो when 256 is multiplied by 2 it becomes 512 and becomes perfect cube और इसको में 2 से multiply करना पड़ेगा और इसको में multiply करना पड़ेगा 3 से तो अगला question आपका है question number 23 अगला question आपका है question number 23 अगला है milkman sold 2 of his buffalo for rupees 20,000 cash each on one he made a gain of 15 5% and on the other a loss of 10% find his overall gain or loss तो selling price of first buffalo find कर लो first buffalo find कर लो जो क्या है कि आपका 20,000 into 100 plus 5 by 100 क्योंकि profit कमाया है ना तो इसको आपको डिवाइड कर लो आपको मिला 200 into 105 तो इसको आप multiply करना कितना आ जाएगा हमारे पास 21,000 में पहले को sell किया है दूसरे का क्या हुआ selling price of second buffalo तो इसको 10% loss में बेचा गया है ना तो 100 minus 10 by 100 यानि 20,000 into 90 by 100 तो यह आपका cancel out हो गया इसको बेचा जा रहा है 18,000 में कितने में 18,000 में ठीक है तो total selling price कितना होगा तो 21,000 plus 18,000 यह जाएगा आपका 39,000 और total cost price कितना है total CP आपका है 20,000 plus 20,000 40,000 ठीक है तो कितने का उसको loss हुआ है 1,000 रुपीज का loss हो गया ठीक है इस पेपर का solution आप एंड तक देखें दुबारा मन करें दुबारा आप रिपीट करके देख लो Thank you